कि ये किस तरह की पैकिंग में आती है। 24 मंथ्स की वारंटी के साथ है ये। और आप देख सकते हैं क्या ज़बरदस्त क्वालिटी की ये एलईडी है। इसकी जो मेकिंग है, जो मटेरियल इन्होंने यूज़ किया है, मुझे बहुत ही हाई एंड लग रहा है। साथ इसके ना लगने के बाद जैसा इसका रिस्पॉन्स होता है, एक बार मैं अभी भी डे टाइम में भी आपको ऑन करके दिखा दूंगा इसी video में।
पहले मैं हेडलाइट अब ऑन करने वाला हूँ, तो आप देखना कैसा इसका स्प्रेड आएगा। ये हेडलाइट इस वक्त मैंने ऑन की है,
सिर्फ और सिर्फ हेडलाइट्स ऑन है इस वक्त, कोई भी एक्स्ट्रा लाइट नहीं है। और थ्रो आप इसका रियलिटी चेक कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ManishSharma और आप देख रहे हैं AutoShowIndia की एक नई video. आज मैं आपके लिए लेके आया हूं एक बहुत ही प्रीमियम प्रोडक्ट जो है metaflix ब्रांड की तरफ से 260 वॉट की एलईडी। एक्चुअली मैंने ऑब्जर्व किया है आजकल जो गाड़ियां आ रही हैं न्यू नॉर्मल मॉडल्स हो गई, मारुति, हुंडई, टाटा, महिंद्रा, इनकी इनकी रोशनी है ना बहुत कम देने लगी है कंपनियां। कोई गवर्नमेंट का रूल है कि क्या है ये तो मैं नहीं जानता, लेकिन ये रूल पता नहीं ऑडी बीएमडब्ल्यू के लिए तो कहीं नहीं लागू होता। उनकी रोशनी अच्छी है और हम जो गाड़ियाँ यूज़ कर रहे हैं नॉर्मल उनमें रोशनी नहीं है। तो इसीलिए मैं आपको ये दिखाना चाहता हूँ कि आप ऐसा कुछ अपनी गाड़ी में लगा सकते हैं, जैसे कि मैं लगा रहा हूँ metaflix की 260 वॉट की एलईडी। ये बहुत ही ज़बरदस्त प्रोडक्ट है। मैंने इसकी स्पेक्स वगैरह चेक किया, इसकी बिल्ड क्वालिटी चेक किया, तभी मैं आपके लिए video बना रहा हूँ। और आज मैं आपको अनबॉक्स करके इसको दिखाने वाला हूँ, फिर इसको एक बार ऑन करके भी आपको दिखा देता हूँ कि कैसी इसकी परफॉर्मेंस है। तो सबसे पहले आज इसे अनबॉक्स करते हैं और इसके बारे में जानते हैं। ये आप देखिए कि ये किस तरह की पैकिंग में आती है। 24 मंथ्स की वारंटी के साथ है ये, यानी कि क्वालिटी प्रोडक्ट है। नॉर्मल आप लोगे तो एक साल की वारंटी वाली आती है एलईडी, बट ये दो साल की वारंटी है, यानी कि इसकी कंपनी ट्रस्ट करती है कि इसकी लॉन्ग लाइफ है, उनको टेंशन नहीं है, दो साल की वारंटी देते हैं वो। प्लस छब्बीस हज़ार लूमेन है, तो बहुत अच्छी ब्राइटनेस होने वाली है। थ्री कॉपर ट्यूब्स इसके अंदर यूज़ की गई हैं। अब बेसिक एलईडी लोगे एक कॉपर ट्यूब होती है, उससे ऊपर जाएंगे दो, लेकिन जो सबसे हाई एंड एलईडीज होती है ना उनमें तीन कॉपर ट्यूब यूज़ होती हैं, तो ये सबसे हाई एंड एलईडी है। और अब इसे करते हैं अनबॉक्स। मैं अनबॉक्स करता हूँ, अब देखो कितनी प्रीमियम पैकिंग है इसकी। अनबॉक्स करते ही मुझे इसमें मिला सबसे पहले metaflix का प्रोडक्ट मैनुअल, जिसमें सारी इन्फॉर्मेशन लिखी हुई है। High power C S P L E D, three copper tubes, German lighting expert, performance upgrade, मतलब जो भी चीज़ें हैं, पीछे स्पेक्स वगैरह भी दिए गए हैं इसमें, टेम्परेचर वगैरह, तो सारी इन्फॉर्मेशन दी गई है जो अच्छे ब्रांड से हम एक एक्सपेक्ट करते ही हैं। तो उसके अलावा अब देखते हैं ये दूसरा क्या है। तो ये है इसका रजिस्टर योर वारंटी। यहाँ पे आप स्कैन करके अपनी दो साल की जो वारंटी है उसको एक्टिवेट कर सकते हैं। और इससे ये भी पता चलता है कि प्रोडक्ट ओरिजिनल है, क्योंकि स्कैन करते ही metaflix पे चला जाएगा डायरेक्ट।
अब मैं आपको दिखाता हूँ इसके अंदर प्रोडक्ट, जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है इसके अंदर। तो अब प्रोडक्ट आ चुका है मेरे हाथ में और आप देख सकते हैं क्या ज़बरदस्त क्वालिटी की ये एलईडी है। इसकी जो मेकिंग है, जो मटेरियल इन्होंने यूज़ किया है, मुझे बहुत ही हाई एंड लग रहा है। साथ ही साथ ये देख सकते हैं इसके साथ जो बिल्ट इन कैनवस है, Lumens छब्बीस हज़ार, मतलब सब चीज़ें इसमें रिटर्न है। कंपनी ने यहाँ पे अपना जो नाम है वो भी metaflix पूरा उसके अंदर जो है एंडोर्स कराया हुआ है। तो ये सब जो चीज़ें होती हैं ना सिर्फ आपको प्रीमियम मॉडल्स में मिलेंगी, नॉर्मल मॉडल में तो कहीं कुछ लिखा भी नहीं होता है। तो आ, मेरी तरफ से पूरी तरह रिकमेंडेड है, आप इस प्रोडक्ट को अपनी गाड़ी में लगाइए और अपनी नाइट ड्राइव सेफ बनाइए। और इसकी जो स्पेसिफिकेशंस है उसको भी एक बार दोबारा हम चेक कर लेते हैं। इसमें पीछे पूरी डिटेल्स दी गई हैं, जैसे कि यहाँ पे D C nine sixteen V, two sixty watt, छब्बीस हज़ार लूमन, I P sixty eight यानी कि ये वाटर प्रूफ है। उसके अलावा छः हज़ार के ये होता है कलर टेम्परेचर, तो ये वाइट कलर है, बहुत ही अच्छा कूल आपको इफेक्ट दिखेगा रोड पे इसका। साथ ही में इसमें देखें कितनी सारी चीज़ें इसमें मेंशन की गई हैं। हाई स्टेबिलिटी है, dual heat dissipation mechanism, no noise trouble, मतलब इसकी जो नॉइस है वो भी कम आएगी। एक फ़ैन होता है पीछे, वो काफ़ी तेज़ चलता है तो थोड़ी नॉइस प्रोड्यूस करते हैं, लेकिन यहाँ पे नॉइस कम है क्योंकि क्वालिटी अच्छी है। और बाकी चीज़ें भी यहाँ पे सारी मेंशन है, ये सर्टिफिकेशंस वगैरह भी इनकी दी हुई हैं। तो काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है और आप इस प्रोडक्ट पे मेरी तरफ से बिल्कुल जा सकते हैं। और आपको एक बार दिखाता हूँ इसका थ्रो कैसा है। अभी फ़िलहाल मैं इसको शॉप पे आपको ऑन करके दिखा देता हूँ कि किस तरह का थ्रो ये दे रही है। सो फाइनली अब मैं इसको इंस्टॉल करवा रहा हूँ अपनी कार में, जो metaflix की 260 वॉट की एलईडी है। मेरे कार में जो मॉडल लगेगा उसको बोलते हैं H4। तो आप ये देख सकते हैं, अब H4 वाली एलईडी को हम इसमें इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के बाद प्रॉपर मैं इसका रिस्पॉन्स सोच रहा हूँ कि मैं नाइट के टाइम आपको शूट करके प्रॉपर दिखाऊंगा इसको। इंस्टॉल करना बहुत ही ईजी होता है। नॉर्मली आप किसी भी शॉप पे, जैसे मैं bindra motors पे मैं आपको शूट करके दिखाया और इंस्टॉल वगैरह करा रहा हूँ, आप किसी भी शॉप पे इसे इंस्टॉल करा सकते हैं, बहुत ही ईजी होता है। और डिफरेंट डिफरेंट मॉडल्स होते हैं हर कार के, उसके हिसाब से इसकी डिफरेंट डिफरेंट आपको एलईडीज़ मिल जाती हैं इजीली। साथ ही साथ इसके ना लगने के बाद जैसा इसका रिस्पॉन्स होता है, एक बार मैं अभी भी डे टाइम में भी आपको ऑन करके दिखा दूंगा इसी video में, ताकि आपको पता चले कि दिन में भी जैसे इसे ऑन कर रहे हैं तो आ, कुछ हद तक तो ये नज़र आ जाएगी कि इसकी जो पावर है वो कितनी अच्छी है। तो इस वक्त ये मेरी कार में इंस्टॉल हो चुकी है, जो आप देख सकते हैं इसकी जो हेडलाइट है उसके अंदर ये इंस्टॉलेशन हो चुकी है। अब थोड़ा सा इसको मैं ऑन वगैरह करके आपको हेडलाइट का थ्रो चेक कराता हूँ, वो भी डे टाइम में ही। डे में भी आप देख सकते हो कि काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स नज़र आ रहा है। बाकी अब मैं नाइट का वेट करता हूँ।
दोस्तों इंस्टॉलेशन आपने देख ही ली होगी। इंस्टॉल मैं करा चुका हूँ अपनी कार में। रात के लगभग एक बज रहे हैं, मैं कहीं काम से ही वापस आ रहा था। तो अब मैं ऐसी जगह पे पहुँच गया हूँ कि आपको इस पर ना रियलिटी चेक करा सकता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो कि लाइटिंग बिल्कुल ज़ीरो ज़ीरो तो नहीं है। अभी गाड़ी के ना खाली पार्किंग लैंप जल रहे हैं मेरे। तो अब मैं इसकी हेडलाइट ऑन करने वाला हूँ। मैं गाड़ी से बाहर निकल के आपको ये भी चेक कराऊँगा कि गाड़ी की सिर्फ मैंने हेडलाइट ऑन की है, fog lamp यूज़ नहीं किए। और थोड़ा सा गाड़ी ना चला के भी देखेंगे कि कैसा इसका जो है रिस्पॉन्स आ रहा है। पहले मैं हेडलाइट अब ऑन करने वाला हूँ, तो आप देखना कैसा इसका स्प्रेड आएगा। ये हेडलाइट इस वक्त मैंने ऑन की है, आप देख सकते हो कितना वाइडर स्प्रेड है इसका और बिल्कुल इवन आ रही है लाइट। मतलब आपको है ना किसी भी कंडीशन में रोड पे हर एक चीज़ विजिबल है। मैं इसकी जो है हेडलैम्प जो लेवलर है वहां से एडजस्टमेंट भी करके देखता हूँ। थोड़ा मैंने अभी नीचे की है, आप देखो ये फोकस नीचे चला गया। अब मैं इसको थोड़ा ऊपर की तरफ कर रहा हूँ, ये फोकस ऊपर जा रहा है। मतलब सब कुछ परफेक्टली वर्किंग है। अब मैं एक बार आपको हाई बीम चेक कराता हूँ इसकी। वो साथ से गाड़ी जा रही है, आप देखो उसकी रोशनी क्या थी और इस गाड़ी की रोशनी क्या है। अब मैं हाई बीम चेक करा रहा हूँ आपको। ये देखें, ये हाई बीम है, ये लो बीम है, ये हाई बीम है, ये लो बीम है। मतलब दोनों ही बहुत ही ज़बरदस्त रोशनी है इसकी। बाकी इस रोड पे ट्रैफिक नहीं है तो मैं ड्राइव भी कर पाऊंगा आपको दिखाते हुए। थोड़ा सा मैं हल्का सा चला के भी आपको चेक करा देता हूँ कि रोड पे इसका स्प्रेड एक्चुअल में कितना आ रहा है। ये आगे लाइटिंग वगैरह रोड पे, जैसे स्ट्रीट लाइट वगैरह भी है यहाँ पर, उसके बावजूद भी आप देखो कि मतलब है ना कोई रोशनी में ऐसा फर्क लग नहीं रहा। मतलब इसकी जो लाइट है वो अलग ही नजर आ रही है। मैं हल्का सा इसको जो है बीच में ना कहीं पे बंद भी करके आपको चेक कराता हूँ अच्छे से। इस वक्त सेफ है इस तरह से यहाँ पे गाड़ी चलाना, क्योंकि यहाँ पे बिल्कुल भी रश नहीं है। लेफ्ट राइट सब जगह मैं ध्यान से देख पा रहा हूँ और प्रॉपर सेफ्टी को ध्यान में रखते हुए मैं यहाँ पे ड्राइव कर रहा हूँ। ये मैं एक बार इसको बंद करूंगा। अभी स्ट्रीट लाइट्स वगैरह चल रही हैं, आप देखो रोशनी है, मैं इसको बंद करूंगा कितना फर्क आएगा, ये देखें। और अब मैं इसे ऑन करूंगा तो इसकी जो लाइट की स्प्रेड है वो रोशनी में भी मतलब और ज़्यादा आपको जो है अच्छी विजिबिलिटी देती है। एक जगह पे और जहाँ पे मैं अपनी गाड़ी अक्सर जैसे कभी पार्क वगैरह करता हूँ, वहाँ पे भी मैं आपको ना एक बार चेक करता हूँ इसको ना, मैं यहाँ पे खड़ी करके आपको चेक कराऊंगा ये लाइट की स्प्रेड कैसी है। दोस्तों अब मैं थोड़ा सा पार्किंग प्लेस पे आ गया हूँ जहाँ पे मैं इजीली दिखा सकता हूँ गाड़ी से बाहर भी निकल के कि कैसा स्प्रेड है इसका। तो अभी देखिए मैंने बंद कर दी है ये जो लाइट है और अभी रोड साइड जो लाइट है उससे काफ़ी रोशनी है। तो इस वक्त सामने देखते हैं कि कितनी रोशनी ये दे पा रही है। तो ये मैंने हेडलाइट ऑन कर दी है इस वक्त। गाड़ी थोड़ी सी टिल्ट है तो अभी ये ऊपर की तरफ दिख रही होगी, वैसे इसका फोकस नीचे ही रहता है। बाकी अब मैं हाई बीम भी दिखाता हूँ, आप देख सकते हैं कितनी ज़बरदस्त लाइटिंग है, इसीलिए मैं इसको रेकमेंड कर रहा हूँ। कोई भी अपनी गाड़ी में लगाना चाहे तो बहुत अच्छी लाइट है। अब मैं गाड़ी से बाहर निकल के भी आपको चेक करा देता हूँ कि मैंने खाली हेडलाइट ऑन की है और उसी का स्प्रेड है ये।
ये आप देख सकते हैं गाड़ी यहाँ पे, इसकी फॉग लैम्प्स जो हैं वो मैंने ऑफ करी हुई हैं, ये चालू नहीं है, सिर्फ और सिर्फ हेडलाइट्स ऑन है इस वक्त, कोई भी एक्स्ट्रा लाइट नहीं है। और थ्रो आप इसका रियलिटी चेक कर सकते हैं, ये सामने इसका जो थ्रो है बहुत ही ज़बरदस्त है। तो बिल्कुल रिकमेंडेड है ये मेरी तरफ से हंड्रेड परसेंट। आप भी अपनी किसी भी गाड़ी में ले सकते हैं Metaflix की एलईडी। और इसी के साथ करते हैं इस video को एंड। Thanks for watching.